हेलो फ्रेंड्स आजें तमारी साथे शयाकरीज काठ्यावडी स्वाद साथे सिंग भजियाना शाक्ती रेसिपी तो आशाग फक्त आठी 10 मिनिट मा तयार थे जाए छे चेमा आपड़े शाक ने ग्रेवी एभी तयार करशू के साथ स्वाद मा थोड़ू तीखू अने एकदम चटा के दार बन्चे आने शाक साथे खानी मजा यते बाजरीन रोटली आपड़े अमुक टिप साथे एकदम सौफ्ट अने फूलेली तयार करशू तो साथे कईक जट पड़ तयार करू होए तो एक और आ थाड़ी चो कस्ती ट्राइ करवा जेवी छे तो चालो रेसिपी शरू करिये तीखो अने एक दम चटा के दर सिंग बजे आने शाक बन्नावा पैन मा चार मोटी चमचलू तेल आड़ करी दाईये तो शाक मा तेलनू मा अब थमे तमारा टेस्ट प्रमाणे वधू के उच्छू करी शको छो हवे तेमा एक चमचलू जीरू अने एक पिंजली हींग एटकरी ने जीराने सार रित ककड़ावी लईये तो जीरू सार रित ककड़ी ग्योचे हवे मिया या अड़धा कपजली जीनी सुधराई डूगडी लिदेली छे तेने एटकरीने डुगडी सेज ट्रांस्परेंट थाये तियास दे जीरू लईये तो लगपग बे मिनेट जेऊ थाई ग्योचे अने डुगडी थोडी सत्राईने ट्रांस्परेंट थाईगे छे तो आवे मियाई या एक चमची अने पात्थी छो लसन नी कड़ीन जिनी सुधारीली देली छे तेने एड करीने सार रिते साथ डिली लगिए तावलो लसन सतडाय चे तिया शुदे शाक मा एड करवानी मसाला पेस्ट बनावी लगिए तो मसाला पेस्ट माटे मिकसिंग बावल मा अर्धी चमचे लो हर्दर पावडर एक चमचे लो कश्मीरी लाल मच्चू पावडर एक चमचे लो धानाजीरो पावडर एक चमचे लो धानाजीरो पावडर अर्धी जमचे लो किचन किंग मसालो अने में एक चमचे ली कसुरी म સkor में સ્દા Congressman દ્ત પલત , સારલએ આપગે પકરધે , साथे बद्धाल टेश्टने बैलेंस करवा माटे मैं ये तुडओ गोड एड करेलो छे जो तमने मिठाश्न ना भावती हो येजुँद तमने तेने स्किपपन करी शाको छो साथे मसाला पेस्ट मा अपने थोड़ू पानी एड करेलो छे पाणी एट करवा थी मसाला पाणी मा एकदम सारीते फुली जाय चे अने जर्णा पने आ मसाला पेस्ट ने तेलमा सातरी ये चे तियारे मसाला जर्णा पन बढ़ता नती और अने फवे शाक ने जोई ए तो लसन एगदम सारीते सत्र डाईगी उछ़ए तो यह त्यार करेली मसाला पेश्ट ने तेल माँ एड करी दाईए और सार हीते साथ्री लएए आने तेने सारीते साथ डिलाईए तो शाक बनावती वक्ते टमेटाना टुकणानी जगे आरीतना टमेटानी प्यूरे एड करवा थी ग्रेवीने एक थिकनेस अने कोटिंग मडे च तो लगबग वे थी त्रोन मिनिट जेव थाई ग्यूँचे आने टमेटानी प्यूरे एकदम सारीते सत्रे ने उपर थी आरीतनु तेल छटू पड़ी ग्यूँचे तो अवे गेस्ती फ्लेम एकदम लो करी देए आने ग्रेवीने थोड़ी ठंडी करी लईए आने अवे शाकनी ग्रेवीनो रसो करवा माटे मैं ये एक वाट की जिटली छास लिदेली छे तो छास एट करती वक्ते अपड़े गेस्ती फ्लेम एकदम लो करी देवानी छे साधे तेने सत्त धल्ला उतहरेवानू छे जिदे जहरा पण फाटे नहीं तो लगपग 2-3 मिनिट माज ग्रेवी एकदम सारीत उकडवा लाईगी छे तो अवे में आई या एक कप अने वजन मां 100 ग्राम जेटला सिंग बजिया लिदेला छे तो मैं मसाले दार सिंग बजिया नू नानी साइज नू 10 रुपया नू पैकेटली देलू छे तेने एड करीने ग्रेवी माँ सार हीते मिक्स करीलेई तो सिंग बजिया सार हीते मैक्स हैी गया जे हवे ढ़ाकण बंद करीने शाक ने फक्त 5 मिनिटमाटे कूक करी लेह तो 3 मागैज पर आपण शाक कूक थेरेव लिएं चे शाकनी ग्रेवी मां पाणी जग्ये थूढ़ी छाश आट करवा थी ग्रेवी नो स्वाद एकडम सरसाव में चे आपड़े जेहरषा शाकने 10 सव करव और त्याफे आप्ने टेमा सिंख भजी आट करवाना चे सिंग बजया एट कही रापची अपने शाक ने त्रौन थी चार मिनिट माटे कुक करी लेवानों छे चे दिते ग्रेवी ने एकदम सारी ते एब्जॉब करी ने थोड़ा सौफ्ट थाई जाए तो लगबग पांच मिनिट चे उठाई ग्यूचे हवे ठाक करने खोली लेगे तो दमें जोई शाको चो के सिंग बजया थोड़ा सौफ्ट थे गया चे अने ग्रेवी ना रसा सथे भड़ी गया चे तयार थाईला शाक नूँ टेक्शर बताऊ तो तयार इतना लजका पड़तू छे तो हवे गेसनी फ्लेम बंद करी दईये अने तयार थाईला शाको पर थोड़ा कोथवी ना पांच स्प्रिंकल करी लेगे तो जोत्ताच खानू मन थे जाए एहु आपड़ो एक दम टेस्टी सिंग भजियानू शाक तयार थेग्यों चे एक वा जोर सी ट्राई कर जो तयार थेला शाक साथे खानी मज़ा थे आजनी रोटली बनावी लेगे तवे रोटली माटे मैं या बेक अप जिटलो बाजरानो लोटली देलो छे हवे तेमा स्वात प्राणे मीठु आट करी देलो छे साथे रोटली ठंडी थाया पची पान एक दम सोफ्ट लागे तेना माटे एक चम चेटलू घी आट करी देलो अने हवे लोट बन्दवा माटे में जे वाटकी थी लोट ली देलो हतो ते वाटकी ना माप्रमाणे एक वाटकी चेटलू पानी ले देलो छे तेने पैन माँ एट करी ने सारीते गरम करी लेए तो लगबग 2 मिनिट मा आज आपणू पाणी एकदम सारीते गरम थेने आरीतनू बोयल थवालाईगू छे तो गेस नी फ्लेम बंद करी देए अने हवे पाणी ने थोड़ू लोट मा एड करीने सारीते मिक्स करी लेए अने हवे लोटने तरताज थोड़ी वार माटे ठाकी देए जेथी लोट पाणी ने सारीते एब्जोप करी ले तो लगबग 3 मिनेट जव थाईग्यू छे हवे ठाकरने खोली लेए अने हवे हाथ नी मदत थी लोटने सारीते बांधी लेए अने हवे वधिलू बद्दूज पाणी एड करी ने रोटली माटेनों सोफ्ट लोट बांधी लेए तो बाजरीने लोट मा जहरापन बांधी नाथी होतु एडले ठंडा पाणी नीचेगे गरम पाणी थी लोट बांधवा थी लोट मा एक बांधी लेए जाई छे तो बांधी लेए अने आवे वेलर नीम देथी तेमा थी मीडियम साइज नी आने पतली रोटली वणी लेए तो रोटली वणती वक्ते जो तेकी नारी थी आहरितना थोड़ी फाटती जत्ती होई तो तेने पानी थी सरकी करी लेवी तो आपड़ी रोटली बणाए गेछे औने ते आहरितनी एकदम पतली तैयार थाई छे अने हवे रोटली बढ़नावानी बीजी रितमा लुवाने फरी पाच्छो पाटला उपर राखी दईये तो मैं या पहला करता थोड़ो मोटी साइजनो लुओली देलो छे अवे तेनी उपर कोरो लोड स्प्रिंकल करी लईये अने हवे हाथ नी मद थी तेने आरितना थापता जेने रोटली ने तयार करी लईये तो जेमा आपणे रोटला तयार करीये छे तेमा आपणे बाजरी नी रोटली पन तयार करी शक्ये छे तो तमे जोई चेको छो के मैं रोटली ने थापीने तयार करीली देली छे अवे तेने हाथ मा लई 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 ये औने पाच्याणी बाजुए वद्धरा sulphurunu लोटणे आरी तना दूर करी देये जैसी रोटली सेकती वक्ते जरापण फाटे नही औने अवे रोटली सेकवा माटे मैं ये तवाने गरम करी लिदेलोछ तो जमें जोई शागो छो के जेम जेम हू रोटली ने सेकती जाओ चुछ तेमते एकदम साहरी ते फूलती जाएचा। तो जेम रोटली बनने बाजूती साहरी ते सेकाई गाई चा। तेने तवी थानी मदथी गेस उपर पर ठोड़ी सेकी लगिये। जे देजरापन काची न रहे। तब्ली एकदम फूलेली भाजरी नी रोटली तैयार गर्मा गरम रोटली उपर थोड़ू गी लगावी देगे थपड़ी एक दम फुलेलियाने सौफ्ट बाजरीन रोटली तेयार थेगे चे तो यह तेयार थे रोटली साथे शाकने साव करी लेगे साथे बाजरीन रोटली नी रेसिपी जो तमने गमी होए तो मने कमेंट सेक्षिन मा जरूर थीके जो साथे मारा वीडियोने लाइक और फ्राइंड जाने फेमेली मा शेयर कर जो अने मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बूलचो तो फरी मड़िये एक नवी रेसिपी साथे